हीमोफीलिया। हीमोफीलिया एक एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है। एक्स लिंक्ड का क्या मतलब है कि ये डिज़ीज़ एक्स क्रोमोसोम के ऊपर होती है। अगर हम लोग मेल के अंदर देखें तो सेक्स क्रोमोसोम का जो कॉम्बिनेशन है वो होता है एक्स वाई और फीमेल के अंदर ये होता है एक्स एक्स। यहाँ पर रिसेसिव रिसेसिव का मतलब है कि इस डिज़ीज़ को ट्रांसफ़र करने के लिए या किसी भी पर्सन को अफेक्ट करने के लिए हीमोफीलिया की जो जीन है उसका रिसेसिव होना ज़रूरी है। कोई भी जीन रिसेसिव होती है तो इसको हम लोग स्मॉल लेटर से लिखते हैं, जैसे स्मॉल एच स्मॉल एच। यहाँ पर अगर हम लोग मेल के अंदर देखते हैं तो मेल के पास एक एक एक्स क्रोमोसोम है। इसका मतलब है मेल के पास ये डिज़ीज़ इस एक्स क्रोमोसोम के अंदर होगी और अगर इसका ये वाला एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड हो गया तो उसको हीमोफीलिया डिज़ीज़ हो जाएगी। लेकिन अगर हम लोग फीमेल को देखते हैं तो उसके पास टू एक्स क्रोमोसोम है, तो फीमेल को हीमोफीलिया डिज़ीज़ तब होगी जब उसके ये दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड होंगे। जो हीमोफीलिया की जीन है उसको हम लोग कैपिटल एच से लिखते हैं और जो इसकी डिज़ीज़ अलील होती है उसको हम लोग स्मॉल एच स्मॉल एच से लिखते हैं और उसकी नॉर्मल जीन को लिखते हैं एच एच से या फिर कैपिटल एच स्मॉल एच के साथ लिखते हैं। हीमोफीलिया एक ऐसी डिज़ीज़ है जो कि ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की एब्सेंस की वजह से, उसकी रिडक्शन की वजह से या फिर माल फंक्शन की वजह से होती है। इस डिज़ीज़ के अंदर अगर किसी भी पर्सन को कोई कट लग जाता है तो उसका ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है और उसका खून जो है वो रुकने का नाम ही नहीं लेता, क्योंकि खून को रोकने के लिए, ब्लीडिंग को स्टॉप करने के लिए हमें ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की ज़रूरत होती है, जो कि ब्लड में प्लेटलेट्स के साथ मिलकर खून को जमने में मदद देते हैं, यानी कि उसकी क्लोटिंग में हेल्प करते हैं। लेकिन अगर ब्लड के अंदर ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स ही नहीं प्रेजेंट होते तो ब्लीडिंग जो है वो रुकने का नाम ही नहीं लेती और इस तरह एक पर्सन का ब्लड बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है और उसकी डेथ भी हो सकती है। इसके बाद है हीमोफीलिया की टाइप्स। हीमोफीलिया डिज़ीज़ की थ्री टाइप्स हैं। एक है इसमें ए, दूसरी है बी और थर्ड है हीमोफीलिया सी। अगर हीमोफीलिया ए को देखा जाए तो ये किस फैक्टर की एबनॉर्मेलिटी की वजह से होती है, वो है फैक्टर एट। हीमोफीलिया बी ये जो फैक्टर नंबर नाइन है उसकी एबनॉर्मेलिटी की वजह से होती है और हीमोफीलिया सी ये फैक्टर इलेवन की एबनॉर्मेलिटी की वजह से होती है। जो हीमोफीलिया ए है ये सबसे ज़्यादा किसको अफेक्ट करती है? हीमोफीलिया ए और जो बी है ये सबसे ज़्यादा मैन को अफेक्ट करती है।
और जो हीमोफीलिया सी है, ये मैन और वुमेन दोनों को इक्वली इफ़ेक्ट करती है। जो सबसे ज़्यादा हीमोफीलिया के पेशेंट देखे गए हैं, वो हीमोफीलिया ए की वजह से होते हैं। हीमोफीलिया ए जो है, ये 80 परसेंट लोगों को होती है। जो हीमोफीलिक पेशेंट होते हैं, उनमें से जो 80 परसेंट है, उनको हीमोफीलिया ए होता है और जो 20 परसेंट है, उनको हीमोफीलिया बी होता है। जबकि less than one percent chance है कि अगर किसी को हीमोफीलिया सी हो। क्योंकि जो हीमोफीलिया अगर हम लोग ए को देखते हैं, हीमोफीलिया ए, जो हीमोफीलिया ए है और जो हीमोफीलिया बी है, ये दोनों आ, ये दोनों सेक्स लिंक्ड रिसेसिव हैं। सेक्स लिंक्ड रिसेसिव का क्या मतलब है? ये दोनों सेक्स लिंक्ड रिसेसिव हैं। हीमोफीलिया ए और बी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव हैं। ये सेक्स क्रोमोसोम को अफेक्ट करती है। जैसे कि ये एक्स क्रोमोसोम के ऊपर होती है तो मेल के पास एक्स वाई होता है और फीमेल के पास एक्स एक्स होता है। फीमेल में देखा जाए तो दो एक्स क्रोमोसोम है तो मेल में एक है। मेल में अगर एक ही इस एक्स क्रोमोसोम के अंदर म्यूटेशंस आ जाएं तो उसको डिज़ीज़ हो जाती है, जबकि फीमेल के पास इस डिज़ीज़ होने के लिए दोनों एक्स क्रोमोसोम का इफेक्ट होना ज़रूरी है। तो इसलिए मेल के अंदर सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम का इफेक्ट होना ज़रूरी है, इसलिए ये डिज़ीज़ सबसे ज़्यादा मेल को अफेक्ट करती है। दूसरी अगर देखा जाए तो हीमोफीलिया जो सी है हमारे पास, हीमोफीलिया सी एक ऑटोसोमल रिसेसिव है। ऑटोसोमल क्रोमोसोम जो है वो मेल और फीमेल दोनों में ही जैसे कि सेम होते हैं साइज़ के लिहाज से भी, और अगर इनकी नंबरिंग भी देखा जाए तो ऑटोसोमल क्रोमोसोम मेल और फीमेल दोनों में ही सेम है। इसीलिए इक्वल चांस है कि मेल और फीमेल का के उनको हीमोफीलिया सी हो सकता है। जबकि हीमोफीलिया ए और बी सबसे ज़्यादा मैन को अफेक्ट करता है, इस वजह से क्योंकि मैन के पास सिर्फ एक एक्स क्रोमोसोम है और अफेक्ट भी सिर्फ एक ही क्रोमोसोम होगा और उसका डिजीज़ हो जाएगी। जबकि फ़ीमेल को अफेक्ट करने के लिए उसके लिए जो दो एक्स क्रोमोसोम है उसका अफेक्ट होना ज़रूरी है। अगर हम लोग मेल को देखते हैं तो उसको जो एक्स क्रोमोसोम है उसकी मदर से मिलता है, लेकिन अगर फीमेल को देखते हैं तो एक एक्स क्रोमोसोम उसका मदर से आएगा और एक एक्स क्रोमोसोम फादर से आएगा। तो ये डिज़ीज़ होने के लिए उसके फादर का जो एक्स क्रोमोसोम है उसका भी इफेक्ट होना ज़रूरी है और जो मदर से आता है उसका भी इफेक्ट होना ज़रूरी है। जबकि मेल के पास जो एक एक्स क्रोमोसोम है जो कि उसकी मदर से आता है, सिर्फ इसका इफेक्ट होना ज़रूरी है। इसके बाद है pattern of inheritance. Pattern of inheritance हमें बताता है कि हीमोफीलिया डिजीज़ किस तरह से होती है। फॉर एग्जांपल एक हमारे पास नॉर्मल फीमेल है, उसकी ये जीनोटाइप है एक्स एच एक्स एच, क्योंकि नॉर्मल वाले को हम लोग कैपिटल एच से लिखते हैं तो ये नॉर्मल है। और इसकी जिस पर्सन से शादी हुई है वो हीमोफीलिया था उसे, तो उसकी जीनोटाइप है एक्स एच और वाई।
अगर हम लोग यहाँ पर इसका क्रॉस करवाएं तो हमारे पास इस तरह से इसका क्रॉस होगा। यहाँ पर हमने फीमेल का लिख लिया एक्स एच और यहाँ पर एक्स एच, इस तरह को हमने लिख लिया मेल का एक्स एच और वाई। यहाँ पर हमारे पास जो पॉसिबल जीनोटाइप है वो ये वाली आएंगी, X H X small H X H Y X H और वाई। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास शो हुआ कि जब हमने इसका क्रॉस करवाया तो यहाँ पर जो बेटी थी उसकी जीनोटाइप क्या आई है, एक्स कैपिटल एच और एक्स स्मॉल एच, यानी कि डॉटर क्या है, हेट्रोजाइगस है, वो कैरियर है, जबकि उसका जो बेटा है वो है एक्स कैपिटल एच और वाई। इसका मतलब है बेटे को ये डिज़ीज़ नहीं हुई, लेकिन जो उसकी बेटी है वो क्या है, यहाँ पर कैरियर है। तो यहाँ पर हम लोग इसके बेटे की जीनोटाइप और इसकी बेटी की लिखेंगे। इनकी शादी हुई और फिर इनके जो बेटी थी उसकी जीनोटाइप ये थी एक्स एच एक्स एच, एक इसके पास हीमोफिलिक आ गया, हेट्रोजाइगस था, और फिर जो इसका बेटा था इसकी जीनोटाइप एक्स एच और वाई आ गई। अब इसके बेटे के अंदर तो डिज़ीज़ का कोई चांस नहीं है, लेकिन बेटी के अंदर देखते हैं तो एक हीमोफिलिक अलील है। अब आगे इसकी जो ये वाली बेटी है उसकी एक पर्सन के साथ शादी हो जाती है जो कि नॉर्मल है, एक्स एच वाई वाला। अब यहाँ पर हम इसका क्रॉस मैच करवाते हैं। इसका क्रॉस मैच करवाते हैं तो एक्स एच और X H, X H normal और फिर वाई। तो यहाँ पर X H capital, X H capital, X H capital, X H small वाला आ गया। तो यहाँ पर हमारे पास फोर पॉसिबल जीनोटाइप्स आई हैं और इन फोर पॉसिबल जीनोटाइप्स को हम लोग यहाँ पर लिखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखते हैं साइड पर इसकी बेटियों की जीनोटाइप को। इसके बाद यहाँ पर हम लोग इसके बेटे की जीनोटाइप को लिखते हैं। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले इसकी बेटी को देखते हैं जो कि एक्स एच एक्स एच है, ये एक नॉर्मल यानी कि उनकी बेटी है। दूसरी की फिनोटाइप को देखते हैं तो वह एक्स कैपिटल एच और एक्स स्मॉल एच है, ये इसकी हेट्रोजाइगस फिनोटाइप है, एक इसके अंदर हीमोफिलिक अलील आ गया है। तो ये कैरियर है, ये जो कैरियर पर्सन होता है ये कोई भी सिम्टम्स डिजीज़ के शो नहीं करता। दूसरी जानब अगर हम लोग इसका बेटा देखते हैं तो उसकी जीनोटाइप हमारे पास क्या है, वो है एक्स एच और वाई, एक्स कैपिटल एच है तो इसका मतलब है ये भी एक नॉर्मल पर्सन है। फिर इसका जो दूसरा बेटा अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो वो है एक्स स्मॉल एच और वाई आ गया है। एच जो है यहाँ पर एक हीमोफिलिक अलील है तो इसका मतलब है यहाँ पर जो अफेक्टेड हुआ है वो इसका सन है।
तो ये डिज़ीज़ सबसे पहले कहाँ से पास हुई कि एक्स एच एक्स एच एक नॉर्मल फीमेल थी, उसकी शादी हुई एक हीमोफिलिक पर्सन के साथ। हीमोफी इस हीमोफिलिक पर्सन का जो स्मॉल एच था वो आगे हम देखते हैं कि वो पास हो गया है उसकी बेटी के अंदर। यहाँ पर उस बेटी की जो शादी हुई वो भी एक नॉर्मल पर्सन के साथ। जब नॉर्मल पर्सन के साथ हुई तो ये डिज़ीज़ नेक्स्ट उसके बेटे के अंदर पास हो गई, क्योंकि जो उसका बेटा है उसकी हम देखते हैं कि मेल के अंदर जो जीनोटाइप होती है एक्स क्रोमोसोम की वो होती है एक्स वाई, यानी कि इसका सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड होता है और वो वाला एक्स क्रोमोसोम जस्ट मदर से ही आता है। फिर हम देख सकते हैं कि इसकी सारी की सारी जो बेटियां हैं उनकी जो जीनोटाइप है वो बिल्कुल नॉर्मल है, क्योंकि जो एक्स क्रोमोसोम है एक ये वाला और एक ये वाला, दोनों जो पेयर्स हैं इसको अफेक्टेड होने के लिए दोनों एक्स क्रोमोसोम जो है इसका इफेक्ट होना ज़रूरी है। एक मेल से आता है और एक फ़ीमेल से आता है। तो एक फ़ीमेल जो कि उसकी मदर है वहाँ से तो आ गई यहाँ पर, लेकिन देखा जाए तो मेल जो कि इसका फादर है वो बिल्कुल नॉर्मल है, इसलिए इसकी किसी भी बेटी को ये वाली डिज़ीज़ नहीं हुई। ये वाली डिज़ीज़ किस तरह से ट्रांसमिट होती है कि ये एक मेल है और ये है हमारे पास फ़ीमेल। अगर हम लोग देखते हैं तो मेल की जीनोटाइप क्या होती है, एक्स वाई, और फीमेल की होती है एक्स एक्स, यानी कि जो सन है वो भी एक्स वाई होता है और डॉटर भी एक्स एक्स होती है। तो ये जो एक एक्स क्रोमोसोम है, एक अलील है एक जीन की और एक है वाई, तो एक एक्स है एक वाई, एक मदर से आती है और एक फादर से आती है। अब यहाँ पर जो मेल है वो अपने बेटे को क्या देगा, जस्ट वाई क्रोमोसोम, और जो उसका एक्स क्रोमोसोम है वो उसकी बेटी के पास आ जाएगा। लेकिन जो फीमेल के दो एक्स क्रोमोसोम हैं इसमें से वो एक अपनी बेटी को देगी और एक अपना एक्स क्रोमोसोम अपने बेटे को देगी। जब मदर अपना एक हीमोफिलिक एक्स क्रोमोसोम अगर वो अपने बेटे को देती है तो एक्स क्रोमोसोम ये वाली डिज़ीज़ मेल में होने के लिए सिर्फ एक्स क्रोमोसोम का इफेक्ट होना ज़रूरी है जो कि मदर से आता है, इसलिए ये मदर से सन में ट्रांसफ़र हो सकती है ये वाली डिज़ीज़, लेकिन फादर से डॉटर में कभी भी ट्रांसफ़र नहीं हो सकती, क्योंकि डॉटर का इस डिज़ीज़ से अफेक्ट होने के लिए ये ज़रूरी है कि उसकी जो माँ है उसके पास भी एक हीमोफिलिक अलील हो और उसका जो फादर है जो उसको एक्स क्रोमोसोम दे, ये दोनों अफेक्टेड हों। तो अगर ये दोनों अफेक्टेड होंगे, एक्स एच एक्स एच होगा, तो फिर इसकी डॉटर जो है अफेक्टेड होगी। तो इसलिए हीमोफीलिया डिज़ीज़ सबसे ज़्यादा मेल को अफेक्ट करती है।